दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक हिमांशु और आप देख रहे हैं Teaching Wallah। थोड़ी देर पहले हम लोगों ने आपको बताया था, बीपीएससी चेयरमैन साहब का एक ट्वीट आया था, कुछ इंफॉर्मेशन दी गई थी। अभी दो और नए अपडेट आ गए हैं एग्जाम डेट को लेकर और एक सर्टिफिकेट को लेकर जो उन्होंने ट्वीट के माध्यम से बताया है। जैसा कि आप जान रहे हैं कि अदर स्टेट को अलाउ करने के बाद ये बहुत ज्यादा चल रहा था कि क्या एग्जाम डेट में परिवर्तन होगा, फॉर्म फिलअप में परिवर्तन होगा और बहुत सारी बातें चल रही थी। तो क्योंकि बहुत सारे बच्चे अब फॉर्म भरेंगे और बहुत सारे सेंटर्स वेंटर्स की भी बात होगी, तो यहां पर उन्होंने दो ट्वीट किए हैं, एक सर्टिफिकेट को लेकर भी किया है, उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। पहले एग्जाम वाले देख लेते हैं। क्या कह रहे हैं कि our hands are full these days impacting declaration of some result. तो ये कह रहे हैं कि हम लोग थोड़ा सा अभी बिजी हैं, जो क्या कहते हैं 67 सीसी मेन सबके एग्जाम में, we will update the exam calendar soon but there won't be any change in exam dates. तो ये इन्होंने क्लियर कर दिया है। बेसिकली क्या हुआ था कि जो इन्होंने एग्जाम कैलेंडर था, पहले तो 19, 20 और 26, 27 अगस्त था, फिर उन्होंने ट्वीट करके ये बता दिया था कि अब जो हम एग्जाम लेंगे वो 24, 25, 26, 27 लेंगे, ठीक है, 24, 25, 26, 27 ये चार दिन में एग्जाम होगा। तो अब ये यहां पर बोल रहे हैं कि there won't be any changes in exam date. तो जितने भी बातें अभी चल रही थी कि एग्जाम डेट में बदलाव होगा या अब यहां पर जो है कुछ चेंजेज हो जाएंगे क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी हैं, तो ऐसा कोई भी बदलाव अब नहीं होने वाला है। क्लियरली इन्होंने ये कह दिया है कि there won't be any change in exam date, कुछ भी हो जाता है क्योंकि बहुत सारी चीजें यहां पर बीच में विरोध प्रदर्शन भी हुए, काफी सारी चीजें हुई, कोर्ट पे भी मामला गया, लेकिन एग्जाम डेट में कोई बदलाव नहीं होगा, ये फाइनल हो गया। और दूसरा इन्होंने बोला है कि some candidate in the recent concluded interviews submitted NCL certificate which are issued after the cut off date, है ना। As per the existing norm, norm such certificate are unacceptable even if they are the content is valid that should change. अब इन्होंने क्या बोल दिया है कि इन्होंने रिसेंटली पाया है किसी अलग अलग एग्जाम्स में कि जो एनसीएल नॉन क्रीमीलेयर सर्टिफिकेट होता है, आय प्रमाण पत्र से जुड़ा हुआ, उसके बारे में यहां पर इन्होंने बोला है कि ये जो नॉन क्रीमीलेयर का सर्टिफिकेट है इशू डेट के बाद का लोगों ने सबमिट कर दिया है। जैसे कि मान लीजिए कल को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पर उस टाइम कुछ बना के सबमिट कर दिया, तो ऐसा नहीं संभव है। एक अगस्त जैसे कि उन्होंने दिया है ना हमारे एनसीएल के लिए, तो एक अगस्त से पहले का वो आपका इशूड होना चाहिए। तो उसके बाद अगर जैसे कि बहुत लोग क्या करते हैं कि अभी उन्होंने कुछ भी भर दिया, लेकिन जब भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जाएंगे तब जो है उस टाइम का बनवा के दे देते हैं, तो ये इस प्रकार के सर्टिफिकेट रिजेक्ट हो जाएंगे। तो आपका जो भी कट ऑफ डेट है उससे पहले का होना चाहिए। मतलब कि इस पॉइंट को कोई भी इग्नोर ना करें कि अभी मान लीजिए कोई पुराना वाला सर्टिफिकेट था जिसका वैलिडिटी खत्म होने वाला, आप समझिएगा बात को, जिसका वैलिडिटी की अभी खत्म होने वाला है उसको भर दिया, लेकिन कल को अगर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुई कुछ दिनों बाद, तो उसमें अगर वो सर्टिफिकेट जो है मतलब यहाँ तो इनवैलिड हो गया, खत्म हो गया उसका डेट, तो तब लोग नया सर्टिफिकेट बना के दे देगा तो वो वैलिड नहीं होगा। जो इशू डेट है, कट ऑफ डेट है, उससे पहले का वो इशू होना चाहिए। तो कहने का मतलब ये है कि आप सभी लोग अभी रिसेंट दिनों का सर्टिफिकेट बना दीजिए, जो कि आगे आपका एक साल भी अगर वैलिड रहता है तो वो कट ऑफ डेट के पहले का बना हुआ हो, ठीक है। ये आप लोग ध्यान रखिएगा, ये दो अपडेट है। आप लोग दोस्तों अब पूरी तरीके से पढ़ाई में लग जाइए। जो लोग फॉर्म भर दिए हैं और अपना जो भी आपने एनसीएल वगैरह बनाया होगा, मैं उम्मीद करता हूं कि पिछले एक दो महीने के अंदर ही बनाया होगा ताकि वो आगे तक वैलिड रहे और एक अगस्त के पहले का है, तो ये ध्यान रखिएगा। ऐसा ना हो कि पिछले साल का है वो अभी तक वैलिड था, आगे फिर वो एक दो महीने बाद वैलिड नहीं होगा, ऐसा मत करिएगा, रिसेंट बना लीजिए, इसका मतलब यही है। और बाकी पढ़ाई पर ध्यान दीजिए। यूट्यूब पर हम लोग लगातार Teaching Wallah पे क्लासेस चल रही है। अगर आप सिस्टमेटिक चाहते हैं पेड बैच भी, तो आप पीडब्ल्यू ऐप डाउनलोड करके उसमें टीचिंग कैटेगरी के अंतर्गत नियुक्ति बैच में जाके पढ़ाई कर सकते हैं। और अगर आप सीटेट अपीयरिंग भी हैं तो नियुक्ति बैच के बच्चों के लिए सीटेट अपीयरिंग की श्रम 2.0 बैच बिल्कुल फ्री में मिल रही है, ताकि वो सीटेट और नियुक्ति बैच यानी कि बिहार वाली पूरी तैयारी कर सकें। तो बिल्कुल अब आप पढ़ाई जैसे भी कर रहे हो बढ़िया से तैयारी करिए, एकदम सिस्टमेटिक तैयारी करिए और ध्यान से पढ़ाई करिए, क्योंकि अब कहीं पर भी कुछ भी बदलाव नहीं होने वाला है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, आगे के अपडेट के लिए भी हम लोग बने रहेंगे। अब आप लोग पूरा तैयारी में लग जाइए, चीजें जो भी है फॉर्म भरा गया है, बाकी जो भी होगा डॉक्यूमेंट के टाइम देखा जाएगा। Thank you very much.